हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है gp classes में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे राजस्थान के भूगोल का टॉपिक प्राकृतिक एवं भौतिक स्वरूप। इसके जितने भी प्रीवियस एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं वो हम इस वीडियो में एक एक करके डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। पहला क्वेश्चन है, राजस्थान में थार मरुस्थल से प्रभावित क्षेत्रफल व जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? तो यहाँ पे आपको बताना है कि राजस्थान का कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत थार का मरुस्थल है और राजस्थान की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत यहाँ पे निवास करती है। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। तो हमारा आंसर हो जाएगा थार का मरुस्थल तो है इकसठ प्रतिशत और यहाँ पे जनसंख्या निवास करती है कुल जनसंख्या की चालीस प्रतिशत। तो ऑप्शन हमारा सेकंड करेक्ट हो जाएगा। राजस्थान का कौन सा भौगोलिक अंचल प्राचीनतम है? तो यदि हम बात करें प्राचीनतम की और राजस्थान के संदर्भ में हम बात कर रहे हैं, और नवीनतम कौन सा है? यदि हम बात करें प्राचीनतम की तो हो जाएगा अरावली। अरावली कौन से काल की है? प्री कैम्ब्रियन काल की। कौन से काल की? प्री कैम्ब्रियन कैम्ब्रियन काल, ठीक है। और नवीनतम थार का मरुस्थल। और थार का मरुस्थल कौन से काल का है? प्लीस्टोसीन, प्लीस्टोसीन काल का। तो हमारा आंसर जो है वो प्राचीनतम पूछा गया तो अरावली हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ पे थर्ड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान के किस अंचल को बांगड़ प्रदेश भी कहा जाता है? हाड़ौती अंचल, शेखावाटी, माही या फिर बनास। एक तो आपका हो गया बांगड़, एक होता है वागड़। इन दोनों में आपको अंतर पता होना चाहिए। यदि हम बात करें तो बांगड़ तो हो जाएगा शेखावाटी क्षेत्र, शेखावाटी। और शेखावाटी क्षेत्र में कौन कौन से जिले आते हैं? जैसे कि चूरू है, सीकर है, झुंझुनू और नागौर का कुछ भाग आता है। वागड़ क्षेत्र में दक्षिण भाग, राजस्थान का दक्षिण भाग में यानी कि प्रतापगढ़, बांसवाड़ा और डूंगरपुर ये आते हैं। तो वागड़ और बांगड़ में डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान का लगभग कितने प्रतिशत भूभाग मरुस्थलों से घिरा हुआ है? इकतालीस, इक्कीस, इकसठ या फिर इक्यासी। तो अभी हमने डिस्कस किया था इकसठ प्रतिशत जो है वो मरुस्थल है। एग्जैक्ट पूछे तो इकसठ पॉइंट ग्यारह प्रतिशत।
गतिशील रेत के टीले को राजस्थान की स्थानीय भाषा में क्या कहते हैं? तो बहुत ही सिंपल है, तो स्थानीय भाषा में कहते हैं दोहरा, यानी कि रेत के जो टीले होते हैं उनको दोहरा कहते हैं या दोहरे कहते हैं या धरियन भी कहते हैं। तो ऑप्शन यहाँ पे फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। शेखावाटी क्षेत्र में स्थानीय भाषा में कुएं को क्या कहते हैं? जोहड़, बावड़ी, बेरा या फिर कुएं। तो यदि हम बात करें शेखावाटी क्षेत्र में तो कुएं, कच्चे कुएं या फिर पक्के कुओं को कहते हैं जोहड़। तो ऑप्शन यहाँ पे फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। और एक नाम और भी कहते हैं जैसे कि नाड़ा, ये नाम भी याद रखना है। स्थानीय भाषा में नाड़ा और जोहड़ दोनों कहते हैं। राजस्थान के कितने जिलों में थार का रेगिस्तान फैला हुआ है? तो यदि हम बात करें राजस्थान के संदर्भ में तो राजस्थान का पश्चिम भाग जो है वो थार का रेगिस्तान है। तो पश्चिम में बारह जिले जो है ये थार के रेगिस्तान से ग्रसित है। फिर हम बात करें चाहे गंगानगर, हनुमानगढ़, जैसलमेर, बीकानेर, नागौर, सीकर, झुंझुनू, चूरू, जालौर, पाली, बाड़मेर और जोधपुर, ये बारह जिले जो है यहाँ पे थार का रेगिस्तान फैला हुआ है। थार मरुस्थल का विस्तार किन राज्यों तक है? तो यहाँ पे राज्यों की बात हो रही है तो राजस्थान तो है ही, राजस्थान के साथ में पंजाब, गुजरात और हरियाणा, चार जिल चार राज्यों में फैला हुआ है। तो ये आपको ध्यान रखना है, राजस्थान, पंजाब, गुजरात और हरियाणा। और सबसे अधिक पूछे तो सबसे अधिक है राजस्थान के अंदर। राजस्थान के मरुस्थल में पाए जाने वाले अर्धचंद्राकार रेत के टीलों को क्या कहा जाता है? तो रेत के टीले जो है अलग अलग नाम हैं उनके। तो यहाँ पे आपको पूछा गया अर्धचंद्राकार रेत के टीलों को क्या कहते हैं? बरखान, सम, रण या फिर खड़ीन। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर है वो फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा, बरखान। यदि आपको पूछे कि ऐसे कौन से टीले हैं जिनका सर्वाधिक योगदान है मरुस्थलीकरण में, तो बरखान आपका आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये जो बरखान होते हैं ये सर्वाधिक गतिशील होते हैं। तो सर्वाधिक गतिशील, सर्वाधिक गतिशील। सीप है एक, तो यहाँ पे पूछा गया है कि सीप क्या है? अनुदैर्ध्य बालू का स्तूप, अनुप्रस्थ बालू का स्तूप, पैराबोलिक या फिर स्क्रब काफिस बालू का। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो कौन सा करेक्ट हो जाएगा? फर्स्ट, अनुदैर्ध्य बालू का स्तूप। जो बरखान होता है उसमें यदि पवन की दिशा चेंज हो जाती है तब ये थोड़ा आगे की ओर बढ़ जाता है, वही सीप कहलाता है। राजस्थान में स्थित थार मरुस्थल में कौन सा बालू का स्तूप का प्रकार नहीं है? तो अलग अलग प्रकार के बालू का स्तूप पाए जाते हैं, जैसे कि पैराबोलिक है, तारा है, बरखान है, ये सारे जो है ये बालू का स्तूप के प्रकार है। लेकिन गोराउड जो है ऐसा कोई बालू का स्तूप नहीं पाया जाता। लाठी सीरीज क्या है? भूमिगत जल पट्टी, वन संरक्षण कार्यक्रम, सेवण घास पट्टी या फिर उपयुक्त सभी। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। तो ये एक भूमिगत जल पट्टी है और ये कहाँ पे है? ये जैसलमेर के अंदर है।
कहाँ पे है? जैसलमेर के अंदर। यानी कि जैसलमेर के अंदर ये एक मीठे पानी की पट्टी है, यानी कि काफ़ी दूर तक फैला हुआ अंदरूनी पानी है, जो कहाँ से कहाँ तक है? पोकरण से मोहनगढ़ तक, मोहनगढ़। और ये मरुस्थल में मीठे पानी की पट्टी है, इसीलिए इसे मरुस्थल का या फिर थार का गढ़ा भी कहते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। तो यदि आपको पूछे कि थार का गढ़ा किसे कहते हैं, तो लाठी सीरीज को कहते हैं। गोड़वाड़ प्रदेश को ये भी कहा जाता है। तो गोड़वाड़ प्रदेश किसे कहा जाता है? लूणी जवाई बेसिन, घग्गर का मैदान, चंबल बेसिन या फिर काली सिंध बेसिन। तो आपको बताना है कि गोड़वाड़ प्रदेश जो है किसे कहते हैं। तो लूणी बेसिन जो है उसको गोड़वाड़ प्रदेश कहा जाता है। तो यहाँ पे हमारा आंसर जो है फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। और जवाई नदी जो है ये लूणी की ही सहायक नदी है, इसीलिए ये लूणी जवाई बेसिन को गोड़वाड़ प्रदेश कहा जाता है। और लूणी जो है ये राजस्थान में बहने वाली सबसे, पश्चिम राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी है। अनुप्रस्थ बालू का टीले राजस्थान के किन जिलों में मिलते हैं? बीकानेर गंगानगर, जोधपुर बाड़मेर, जालोर पाली या फिर जोधपुर नागौर। तो अनुप्रस्थ बालू का टीले जो है राजस्थान में सबसे ज़्यादा बीकानेर और गंगानगर में मिलते हैं, क्योंकि गंगानगर में जो है सबसे अधिक आंधियाँ चलती है। धूल भरी आंधियाँ यदि आपको पूछे कि सबसे अधिक कहाँ चलती है तो गंगानगर में हो जाएगा। सुमेलित कीजिए। शुष्क रेतीला मैदान, लूणी बेसिन, शेखावाटी प्रदेश और घग्गर का मैदान। तो यहाँ पे आपको मैच करना है। अब लूणी बेसिन कहाँ पे है? पश्चिमी राजस्थान में। और यदि हम बात करेंगे इस ऑप्शन के हिसाब से तो पचपदरा जो है ये बाड़मेर के अंदर आता है। कहाँ पे है? बाड़मेर में। तो बाड़मेर में लूणी बहती है, इसलिए ये लूणी बेसिन पचपदरा के साथ मैच में हो मैच हो जाएगा। फिर हम बात करें घग्गर का मैदान। घग्गर जो है ये गंगानगर में बहती है, हनुमानगढ़ और गंगानगर में। और यहाँ पे जो ये घग्गर का मैदान है इसे स्थानीय भाषा में नाली कहते हैं। तो ये फर्स्ट के साथ मैच हो जाएगा। शुष्क रेतीला मैदान, डेगाना या फिर बाप। बाप कहाँ पे है? ये जोधपुर के अंदर है। तो यहीं पे शुष्क रेतीला मैदान है, तो ये फोर्थ के साथ मैच हो जाएगा। और यदि हम बात करें शेखावाटी प्रदेश की, तो शेखावाटी प्रदेश वैसे तो चूरू, सीकर, झुंझुनू, लेकिन नागौर का उत्तरी भाग और पूर्वी भाग जो है तो डेगाना जो है नागौर के अंदर आता है, तो डेगाना शेखावाटी प्रदेश का हिस्सा है। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो कौन सा करेक्ट हो जाएगा? फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। घग्गर का मैदान स्थित है। तो अभी हमने बात की थी कि घग्गर जो है, घग्गर नदी हनुमानगढ़ और गंगानगर में बहती है। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर है वो थर्ड करेक्ट हो जाएगा, गंगानगर वे हनुमानगढ़।
थार मरुस्थल की भाग हैं, तो यहाँ पे आपको पूछा गया थार मरुस्थल के कौन कौन से भाग है? गोडवाड़ प्रदेश, शेखावाटी, बनास का मैदान, घग्गर का मैदान। तो गोडवाड़ प्रदेश जो है ये लूणी बेसिन का भाग है और लूणी पश्चिम राजस्थान में बहती है, तो ये तो हो गया। फिर हम बात करते हैं शेखावाटी प्रदेश, तो शेखावाटी प्रदेश भी जो है थार के मरुस्थल में आता है। घग्गर का मैदान, घग्गर जो है ये गंगानगर और हनुमानगढ़ में बहती है, ये भी आता है। लेकिन बनास जो है ये थार मरुस्थल का भाग नहीं है, क्योंकि ये राजसमंद से निकलती हैं और सवाई माधोपुर में चंबल नदी में मिल जाती है, यानी कि ये चंबल की सहायक नदी है, तो ये थार मरुस्थल का भाग नहीं है, यानी कि फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ हो जाएगा, यानी कि आंसर हमारा थर्ड करेक्ट हो जाएगा। राजस्थान में बागर और मरु किसके नाम हैं? तो मरु यानी कि मरुस्थल, तो मरुस्थल एक भौगोलिक क्षेत्र है, ऑप्शन यहाँ पे सेकंड करेक्ट हो जाएगा। जिस दिशा में अरावली श्रेणियों की चौड़ाई बढ़ती जाती है वह है, तो यहाँ पे आपको पूछा गया है कि अरावली की चौड़ाई जो है वो किधर बढ़ती है। तो जब हम उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर जाते हैं तो चौड़ाई बढ़ती है, तो यहाँ पे हमारा जो आंसर है वो फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। आपने देखा होगा कि ये अरावली क्षेत्र जो है राजस्थान को दो बराबर भागों में बांटती हैं, इधर 50 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है, इधर 50 से अधिक होती है, और इसकी चौड़ाई जो है उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर बढ़ती जाती है। राजस्थान में खेड़ ब्रह्मा यानी कि गुजरात सीमा से खेतड़ी तक अरावली पर्वतमाला की लंबाई कितनी है? तो यहाँ पे आपको पूछा गया है कि राजस्थान में, यदि आपको पूछे राजस्थान में तो आपकी अरावली पर्वतमाला की लंबाई हो जाएगी 550, और यदि पूछे कि अरावली पर्वतमाला की कुल लंबाई पूछे, कुल लंबाई, तो कुल लंबाई कितनी हो जाएगी? छह सौ बानवे किलोमीटर। तो ये तो है कुल लंबाई और ये है राजस्थान में लंबाई। तो लगभग राजस्थान में 80% जो है अरावली है स्थित है। अरावली पर्वत का विस्तार है, तो अभी हमने बात की थी कि अरावली की कुल लंबाई जो है वो छह सौ बानवे किलोमीटर है, जो कि गुजरात के पालनपुर से दिल्ली तक है, यानी कि ऑप्शन यहाँ पे थर्ड करेक्ट हो जाए। वर्तमान में अरावली पर्वत विद्यमान है वलित पर्वतों के रूप में, संग्रहित पर्वतों के रूप में, अवशिष्ट पर्वतों के क्षेत्र में या फिर ब्लॉक पर्वतों के रूप में। यदि हम बात करें अरावली पर्वतमाला की, तो जब निर्माण हुआ था तो ये एक वलित पर्वतमाला थी, यानी कि फोल्डेड माउंटेन था, लेकिन समय के हिसाब से ये बारिश से इसका क्षरण होता गया, यानी कि इसका अपरदन होता गया, इसलिए ये वर्तमान के रूप में अवशिष्ट पर्वतों के क्षेत्र के रूप में विद्यमान है। तो ऑप्शन यहाँ पे थर्ड करेक्ट हो जाएगा। और हम बात कर चुके हैं कि ये सबसे प्राचीन पर्वतमाला है। विश्व की प्राचीनतम वलित पर्वतमाला निम्नलिखित में से कौन सी है? तो अभी हमने बात की थी कि सबसे प्राचीन पर्वतमाला कौन सी है? अरावली पर्वतमाला।
राजस्थान में विश्व के प्राचीनतम पर्वत पाए जाते हैं जो गोंडवाना लैंड के भाग है उसका नाम है। तो यहाँ पे आपको पूछा गया है कि गोंडवाना लैंड का कौन भाग है, तो एक तो आपका अंगारा लैंड, दूसरा गोंडवाना लैंड और तीसरा टेथिस सागर। अंगारा लैंड ये क्या है, जब पेंजिया टूटा था, यानी कि सबसे पहले एक पेंजिया था, ये पूरा एक गोला था, ये पेंजिया बोलते हैं। जब ये टूटा तो एक तो अंगारा लैंड बन गया, एक आपका गोंडवाना लैंड और बीच में आपका टेथिस सागर बन गया। ये हो गया टेथिस सागर। ये अंगारा लैंड और ये गोंडवाना लैंड और ये बीच में टेथिस सागर बन गया। तो यहाँ पे आपको पूछा गया है कि गोंडवाना लैंड का भाग कौन कौन सा है। अंगारा लैंड का कोई राजस्थान में भाग नहीं है, लेकिन यदि हम बात करें गोंडवाना लैंड की तो एक तो अरावली पर्वत है और दूसरा हाड़ौती का क्षेत्र, हाड़ौती का पठार कह दो या हाड़ौती का क्षेत्र कह दो, जिसे हम बोलते हैं दक्षिण पूर्वी पठार। और यदि हम बात करें टेथिस सागर की, टेथिस सागर का पूछे तो कौन कौन से भाग है, तो एक तो हो गया आपका थार का मरुस्थल, थार का मरुस्थल, और दूसरा कौन सा हो जाएगा, पूर्वी मैदान, पूर्वी मैदानी भाग। ये आपको ध्यान रखना है। तो अंगारा लैंड का कोई भाग नहीं है राजस्थान के अंदर। अरावली पर्वत प्रकार के हैं, यानी कि अरावली पर्वत जो है किस प्रकार का है, ज्वालामुखी, अवशिष्ट, फोल्डर या फिर अवरोधी। तो अभी हमने बात की थी कि अरावली जो है वर्तमान में एक अवशिष्ट प्रकार का पर्वत है। राजस्थान का प्रमुख जल विभाजक है अरावली की पहाड़ियाँ, बूंदी की पहाड़ियाँ, अलवर की पहाड़ियाँ या फिर मुकंदरा की पहाड़ियाँ। थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि अरावली जो पर्वत है वो राजस्थान को दो बराबर भागों में बांटती है और अरावली के पश्चिम में 50 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है और उसके पूर्व में 50 सेंटीमीटर से वर्षा अधिक होती है। तो ये जल विभाजक का कार्य करती हैं। और यदि हम बात करें अरब सागर और बंगाल की खाड़ी के संदर्भ में तो भी अरावली जो है जल विभाजक का कार्य करती है। कैसे? इसके पश्चिम में जो है जितनी भी नदियाँ निकलती हैं वो सब अरब सागर में गिरती हैं और पूर्व में जो गिरती है वो बंगाल की खाड़ी में गिरती है। अरावली प्रदेश का भाग नहीं है आबूखंड, अलवर, जयपुर या फिर विंध्यन खंड। तो आबू जो है वो सिरोही के अंदर है, अलवर, जयपुर ये तीनों भाग है, लेकिन विंध्यन खंड जो है अरावली प्रदेश का भाग नहीं है। अरावली पर्वत की सबसे अधिक ऊंचाई किस जिले में है? तो यदि हम बात करें सर्वाधिक ऊंचाई की तो सर्वाधिक ऊंचा स्थान कौन सा है? तो माउंट आबू। माउंट आबू के, के ऊपर कौन सा पर्वत है? गुरु शिखर। जो गुरु शिखर है वो उसकी सबसे अधिक ऊंचाई है, तो वो कहाँ पे है? सिरोही के अंदर। तो सिरोही में आबू पर्वत की, अरावली पर्वत की सबसे अधिक ऊंचाई है। और यदि आपको पूछे न्यूनतम ऊंचाई, तो न्यूनतम ऊंचाई कहाँ पे है? तो वो हो जाएगी आपके जयपुर में। और यदि विस्तार पूछे, विस्तार तो सर्वाधिक कहाँ पे है और न्यूनतम कहाँ पे है? तो यदि हम बात करें सर्वाधिक विस्तार की, तो सर्वाधिक विस्तार तो उदयपुर में है और न्यूनतम विस्तार कहाँ पे है? अजमेर में। यहाँ पे आपके चार प्रकार के क्वेश्चन हो सकते हैं कि अरावली पर्वत की सबसे अधिक ऊंचाई पूछे तो सिरोही में, न्यूनतम ऊंचाई जयपुर में, सर्वाधिक विस्तार उदयपुर में और न्यूनतम विस्तार अजमेर के अंदर। बांसवाड़ा व डूंगरपुर के मध्य भूभाग को किस नाम से जाता जाना जाता है? कांठल, बाखर, गिरवा या फिर मेवल। थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि जो डूंगरपुर बांसवाड़ा का भाग है उसे वागड़ कहते हैं, इसके साथ में इसे कांठल भी कहते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर है वो फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। कौन सा नदी बेसिन राजस्थान की पूर्वी मैदानी प्रदेश का भाग नहीं है? तो यहाँ पे आपको पूछा गया है पूर्वी मैदानी प्रदेश, तो ऐसी कौन सी नदी है जो पश्चिम में बहती है वो आपको देखना है। तो वो पूर्वी मैदानी भाग का हिस्सा नहीं होगी। बनास, बाणगंगा, चंबल, मध्य माही या फिर लूणी। तो लूणी जो है राजस्थान के पश्चिम भाग में बहती है, यानी कि मरुस्थल में बहने वाली नदी है, तो ये पूर्वी मैदानी प्रदेश का हिस्सा नहीं है। राजस्थान के किस प्रदेश में बीहड़ मिलते हैं? तो बीहड़ यहाँ पे पूछा गया है, तो बनास, माही, लूणी या फिर चंबल बेसिन। तो चंबल नदी जो है इसका अपवाह तंत्र जो है वो सबसे तेज़ है और चंबल नदी जहाँ से निकलती है वहाँ पे ये अपरदन सबसे ज़्यादा करती है, इसीलिए यहाँ पे कहीं पे बहुत ज़्यादा खड्डे हो गए, कहीं ऊंचाई ज़्यादा रह गई है, तो इसी को बीहड़ कहते हैं। तो बीहड़ जो है ये चंबल बेसिन के अंदर है। किस जिले में राष्ट्रीय जीवाश्म उद्यान नेशनल वुड फॉसिल पार्क स्थित है? बाड़मेर, जैसलमेर, चूरू या फिर सीकर। तो राष्ट्रीय जीवाश्म उद्यान यानी कि नेशनल वुड फॉसिल पार्क जो है वो जैसलमेर में है। और जैसलमेर में पूछे कहाँ पे है तो आकल गांव में। कहाँ पे है? आकल गांव में। तो यहाँ पे जो है जुरासिक काल के जो है अवशेष मिले हैं और यहाँ पे प्राचीनतम लकड़ी के अवशेष मिले हैं, आकल गांव जैसलमेर। बनास बेसिन राजस्थान के किस भौगोलिक विभाजन का हिस्सा है? तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि बनास नदी कहाँ से निकलती है। तो बनास नदी राजसमंद के खमनोर की पहाड़ियों से निकलती है और चंबल नदी में मिल जाती है सवाई माधोपुर के अंदर। तो ये किसका भाग होगी? तो पूर्वी मैदान का। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर है वो थर्ड करेक्ट हो जाएगा। पूर्वी बेसिन मैदान का भाग नहीं है। तो ये क्वेश्चन हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा था, वही क्वेश्चन अलग तरीके से पूछा गया है। चंबल बेसिन, लूणी बेसिन, छप्पन बेसिन या फिर बनास बेसिन। तो लूणी नदी जो है वो राजस्थान के पश्चिम भाग में बहती है, इसलिए ये पूर्वी बेसिन का हिस्सा नहीं है।
राजस्थान का कौन सा जिला हाड़ौती का पठार में सम्मिलित नहीं किया जाता? तो यदि हम बात करें हाड़ौती क्षेत्र या हाड़ौती का पठार, तो ये दक्षिण पूर्वी राजस्थान का हिस्सा है और यहाँ पे चार जिले आते हैं, कोटा, बूंदी, बारां और झालावाड़। तो कोटा, बूंदी यहाँ पे नहीं लिखा है, बोर, बारां, झालावाड़, लेकिन दौसा जो है वो हाड़ौती के पठार का हिस्सा नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा दक्षिणी अरावली प्रदेश में अवस्थित नहीं है? उड़िया पठार, लसाड़िया पठार, शाहबाद उच्च भूमि या फिर बोराट का पठार। तो यदि हम बात करें शाहबाद उच्च भूमि, तो ये कहाँ पे है? ये बारां के अंदर है, इसीलिए ये अरावली प्रदेश का हिस्सा नहीं है। तो ऑप्शन यहाँ पे सेकंड करेक्ट हो जाएगा। छप्पन का मैदान राजस्थान की किस किस भाग में स्थित है? तो यहाँ पे बात हो रही है छप्पन का मैदान। तो यदि आपको पूछे छप्पन का मैदान जहाँ पे वागड़ प्रदेश है वहाँ पे छप्पन का मैदान स्थित है। तो वागड़ प्रदेश कहाँ पे है? यदि हम बात करें प्रतापगढ़, बांसवाड़ा और डूंगरपुर, यहाँ पे छप्पन का मैदान स्थित है। तो बांसवाड़ा, डूंगरपुर ये कहाँ पे है? राजस्थान के दक्षिण भाग में। तो यहाँ पे हमारा आंसर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। राजस्थान के किस भौगोलिक क्षेत्र में मुकुंदरा की पहाड़ियाँ स्थित है? शेखावाटी प्रदेश, हाड़ौती पठार, दक्षिण अरावली या फिर माही बेसिन। तो यदि हम बात करें मुकुंदरा की पहाड़ियों की, तो मुकुंदरा की पहाड़ियाँ जो है कोटा और झालावाड़ में स्थित है। और कोटा और झालावाड़ किसका हिस्सा है? तो हाड़ौती के पठार का हिस्सा है। तो ऑप्शन यहाँ पे सेकंड करेक्ट हो जाएगा। राजस्थान के कौन सा भौगोलिक अंचल मालवा के पठार का विस्तार है? यदि हम बात करें मालवा का पठार का, तो मालवा के मालवा के पठार का जो उत्तरी हिस्सा है वो हाड़ौती का पठार कहलाता है। तो ऑप्शन यहाँ पे फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। राजस्थान में छप्पन का मैदान किस नदी बेसिन में स्थित है? तो अभी हमने बात की थी छप्पन के मैदान की। यदि हम बात करें राजस्थान के दक्षिण भाग की, तो माही नदी जो है वो दक्षिण से निकलती है और दक्षिण में ही वापस ऐसे चली जाती है माही नदी। तो ये जो छप्पन का मैदान है ये दक्षिण भाग में स्थित है और यहाँ पे माही नदी जो है वो राजस्थान में दक्षिण से निकलती है और दक्षिण में वापस चली जाती है और कर्क रेखा को दो बार काटती है। तो हमारा जो आंसर है वो थर्ड करेक्ट हो जाएगा। छप्पन का मैदान माही नदी बेसिन में स्थित है। छप्पन बेसिन किस जिले में है? तो अभी हमने बात की थी छप्पन बेसिन जो है माही नदी और राजस्थान के दक्षिण भाग में। दक्षिण भाग में कौन कौन से जिले आते हैं? बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़। निम्नलिखित में से कौन सा वागड़ के नाम से भी जाना जाता है? तो यदि हम बात करें वागड़ की, तो वागड़ दक्षिण राजस्थान का जो दक्षिणी भाग है वो वागड़ कहलाता है। और दक्षिण भाग में कौन सी नदी बहती है? तो माही नदी। तो मध्य माही का मैदान जो है वो वागड़ के नाम से जाना जाता है। छप्पन की पहाड़ी राजस्थान के कौन से भाग में स्थित है? अभी हमने बात की थी छप्पन का मैदान, तो छप्पन का मैदान माही बेसिन में या फिर राजस्थान के दक्षिण भाग में बांसवाड़ा, डूंगरपुर और प्रतापगढ़ में स्थित है। लेकिन यदि हम बात करें छप्पन की पहाड़ी की, तो छप्पन की पहाड़ी स्थित है बाड़मेर के अंदर। और बाड़मेर में पूछे कहाँ पे है, तो नाकोड़ा में।
बाड़मेर की नाकोड़ा के अंदर छप्पन की पहाड़ी स्थित है। तो छप्पन का मैदान और छप्पन की पहाड़ी दोनों में आपको अंतर पता होना चाहिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने लगभग पचास क्वेश्चन डिस्कस कर लिए। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.